Hello students students next theorem हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी। मोरेरा थ्योरम, इसको बोल सकते हो कन्वर्स ऑफ कोची थ्योरम भी। कोची थ्योरम में तो क्या था कि अगर फंक्शन एनालिटिक है किसी डोमेन के ऊपर या अंदर, तो उसका इंटीग्रेशन ओवर सी किसी क्लोज कंटूर के ऊपर अगर फंक्शन एनालिटिक था तो उस क्लोज कंटूर के ऊपर उसका इंटीग्रेशन क्या आता था, जीरो आता था। अब ये कन्वर्स है, अगर ऐसा है तो फंक्शन को एनालिटिक प्रूव करना है। देखो क्या कह रहा है, if f z is continuous function in a domain D and for every close contour C in the domain D integration over C f z d z यदि आपके पास जीरो दे रखा है, एफ जेड कंटिन्यूस दिया हुआ है और किसी क्लोज कंटूर पे उसका इंटीग्रेशन जीरो दे रखा है, तो हमें प्रूव करना है एफ जेड कैसा होगा, इंटीग्रल एनालिटिक होगा। एफ जेड को एनालिटिक प्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे, एफ जेड को डिफरेंशिएबल दिखाएंगे, मतलब एफ जेड हर पॉइंट पे क्या है, डिफरेंशिएबल है। तो कैसे प्रूव करेंगे, तो हमने माना कि let a be a fix point and z be a variable point inside the domain D. तो यहाँ से देखो, ये मैंने कोई क्लोज कंटूर माना हुआ है, ये मैंने ए कोई फिक्स पॉइंट मान लिया, ये आपके पास ए फिक्स पॉइंट है और जेड आप कहीं भी ले सकते हो, वेरिएबल पॉइंट है तो यहाँ भी मान सकता हूँ, यहाँ भी मान सकता हूँ। तो मैंने बस एक सिंपल ऐसे मान लिया कि जेड लेट यहाँ लाई करता है। अब फिर जेड वेरिएबल पॉइंट है तो आप यहाँ भी ले सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कहीं भी माने तो जेड को मान लिया मैंने यहाँ पे, जेड आपका कोई पॉइंट दिया हुआ है। ए से जेड तक जाने के दो रास्ते हैं, एक सी वन द्वारा जा सकते हो और एक आप सी टू द्वारा जा सकते हो। ये आपके पास सी वन कर्व है और ये आपके पास क्या दे दिया, सी टू कर्व दे दी। ये आपके पास सी वन और सी टू दो कर्व हैं। तो कह रहा है then the value of the integral a to z f t d t, A से जेड पे एफ टी डी टी जो निकलेगा वो क्या निकलेगा, इंडिपेंडेंट ऑफ कर्व ज्वाइनिंग होगा। ए टू जेड क्यों होगा, क्योंकि आपने पहले एक्सटेंशन ऑफ कोची थ्योरम में पढ़ी थी क्या कि आप चाहे सी वन के रास्ते जाओ चाहे सी टू के रास्ते जाओ, इंटीग्रल की वैल्यू हमेशा क्या आएगी, दोनों पे बराबर आएगी। तो यही कह रहा है कि इंडिपेंडेंट ऑफ कर्व्स होगा क्या, ए से जेड का integral f t d t. तो ये बात लिखी, ए से z f t d t is independent of the curve joining A to Z. अब ए से z f t d t मैंने मान लिया let capital of f of z. अब यदि जेड ये पॉइंट है तो मैं इसमें कुछ ऐड कर दूं, मान लिया प्लस ऑफ एच कर दिया तो ये वाला पॉइंट आ जाएगा, थोड़ा और ऊपर हो जाएगा, थोड़ी बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो let z plus h be any point in D, ये आपकी पूरी डोमेन डी है, ये वाली, ये पूरी डोमेन डी है। इस डोमेन डी में जेड तो पॉइंट था, उसमें थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो जेड प्लस एच कोई पॉइंट मिल जाएगा। तो z plus h be any point in D near to the point z, point z के नियर ही एक और पॉइंट है, तो एफ ऑफ जेड की अगर ये वैल्यू है तो f of z plus h की वैल्यू क्या आएगी, देखो f of z plus h की वैल्यू आ जाएगी ए से z plus h f t d t. Z की जगह क्या रख देंगे हम, जेड प्लस एच। अब हम निकालना क्या चाह रहे हैं, हम डिफ्रेंशिएशन दिखाना चाह रहे हैं। डिफ्रेंशिएशन का मतलब हम दिखाएंगे कि एफ डैश जेड आपके पास जो फंक्शन आया एफ डैश जेड का मतलब हो गया f of z plus h minus f of z upon h और limit h tends to zero. हम ये वाली चीज़ निकालना चाह रहे हैं, ये वाले निकलने के बाद हम आगे देखेंगे कि क्या होता है। पहले एफ डैश जेड निकालना चाह रहे हैं क्योंकि डेरिवेटिव दिखाना है ना आपको, तो, तो f of z plus h लिख लिया, तो f of z plus h minus f of z किया, इन दोनों का डिफरेंस किया तो इंटीग्रल ए से z plus h f t d t minus a से z f t d t. अब देखो ए से जेड प्लस एच जा रहा है और ए से जेड जा रहा है, तो इंटीग्रल का रूल लगाओ, क्या हो जाएगा आपके पास, इसको मैं करूंगा प्लस में, प्लस में आते ही क्या बन जाएगा, जेड से माइनस सिंबल है, माइनस कॉमन लेते ही ये क्या बन जाएगा, जेड से ए से जेड प्लस एच और जेड से ए, तो ये वापस पूरा कंबाइन करके क्या बनेगा, जेड से जेड प्लस एच, तो ये बन गया जेड से z plus h f t d t. ये आ गई इक्वेशन नंबर आपकी one. Since the integral in one is path independent, ये वाला इंटीग्रल जो है ये पाथ इंडिपेंडेंट है, करो पे डिवाइन, करो पे डिपेंड नहीं करता ना, क्योंकि आप चाहे कोई भी डोमेन के अंदर दो पॉइंट दे रखे हैं आपके पास ए और बी, तो हमने थ्योरम पढ़ी थी, चाहे इस कर्व के अलोंग निकालो चाहे इस कर्व के अलोंग निकालो, दोनों पे इंटीग्रेशन हमेशा क्या आएगा, इक्वल आएगा। तो यहाँ से क्या हुआ, अगर ये पाथ इंडिपेंडेंट है, so we may suppose that the integral is taken along the straight line. हम स्ट्रेट लाइन के अलोंग निकाल रहे हैं, मतलब अगर पाथ इंडिपेंडेंट है तो चाहे फिर मैं इस रास्ते निकाल लूँ, ये जो बिल्कुल दोनों को स्ट्रेट लाइन जोड़ती है इस रास्ते चाहे मैं निकाल लूँ, तो मैंने किया स्ट्रेट लाइन के अलोंग इंटीग्रल निकाला। तो इंटीग्रल की वैल्यू क्या आएगी, देखो यहाँ पे मैं निकालना चाह रहा हूँ f of z plus h minus f of z और अपॉन कितना है एच। ये है आपके पास f of z plus h minus f of z और अपॉन कितना दे रखा है एच, और मैं माइनस कर रहा हूँ इससे स्मॉल एफ ऑफ जेड, इनकी वैल्यू निकाल ली मैंने f of z plus h minus f of z, इन दोनों का डिफरेंस आया क्या है आपके पास, जेड से z plus h f t d t, यही आया है, इन दोनों का डिफरेंस यही आया है जेड से z plus h f t d t. अब कर क्या रहा हूँ मैं, मैं निकालना चाह रहा हूँ f of z plus h to f of z upon h minus f of z. अब माइनस एफ ऑफ जेड करेंगे तो माइनस कर दूंगा मैं, तो पहले तो मैं ऊपर वाले की वैल्यू रख रहा हूँ, ऊपर वाले की वैल्यू क्या है वन बाई एच, तो बाहर लो, इंटीग्रल ओवर क्या आया आपके पास, इंटीग्रल ओवर जेड से कितना जेड प्लस एच और f t d t minus f of z, इसकी यही वैल्यू आ जाएगी आपके पास। तो ये बराबर हो गया इसके। अब इसके बराबर देखो मैं कॉमन लेना चाह रहा हूँ, ये जेड से जेड प्लस एच दोनों में लिखा जाए, तो मैं एक तरीके से क्या लिख सकता हूँ इसको, मैं इंटीग्रल कर दूँ किससे, जेड से z plus h, f z को लिख रहा हूँ, जेड से जेड प्लस एच क्या एफ जेड डी टी, और आगे कर दूँ मैं वन बाई एच। तो एक चीज़ देखो, जब मैं इसको सोल्व करूँगा ना तो वापस से आपके पास क्या बचेगा, सिर्फ एफ जेड बचेगा। कैसे बचेगा वो देखो, एफ ऑफ जेड जो है वो कांस्टेंट है क्योंकि टी के रेस्पेक्ट में हो रहा है इंटीग्रेशन, तो एफ ऑफ जेड बाहर आ गया, तो ये बन गया f of z by h.
जेड से Z plus H D T, और डी टी का क्या होता है इंटीग्रेशन, डी टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा टी। आपके पास उसमें लिमिट पुट करो तो लिमिट पुट करते ही आपके पास क्या आया, F of Z by H into Z plus H minus H minus Z plus H minus Z, Z से जेड कट गया, एच से ये बाहर वाला एच कट गया, खाली क्या बचा आपके पास एफ ऑफ जेड, और यही लिखा हुआ है। तो मैं इसकी तरह इसको सेम लिखने के लिए एफ ऑफ जेड की वैल्यू ये यूज कर रहा हूँ ताकि मैं इंटीग्रेशन कॉमन निकाल सकूँ दोनों से, क्या जेड से जेड प्लस एच कॉमन आ जाए और वन बाई एच भी क्या आ जाए, बाहर आ जाए। तो देखो अब आगे ये बन गया आपके पास क्या, वन बाई एच जेड से Z plus H F T D T minus F of Z को मैंने इतना लिख लिया, वन बाई एच जेड से Z plus H F of Z D T, इसलिए लिख पा रहा हूँ क्योंकि ये फंक्शन जेड में है और इंटीग्रेशन टी के रेस्पेक्ट में हो रहा है तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। सिर्फ क्या बचेगा आपके पास, टी आ जाएगा। इसका इंटीग्रेशन टी में लिमिट पुट किया, Z plus H minus Z, Z से जेड कट गया, एच से एच कैंसिल आउट, खाली क्या आएगा इसकी वैल्यू एफ ऑफ जेड ही आ जाएगी, और आपको यही दे रखा है। तो ये आया वन बाई एच जेड से Z plus H F T minus F of Z D T. अब देखो एफ आपके पास कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो जब जब आप टी को जेड से टेंड कराओगे, टी को जेड से टेंड कराओगे मतलब T minus Z less than delta लोगे, तो F of T minus F of Z क्या आता रहेगा, लेस देन एप्सिलॉन आता रहेगा, कंटिन्यूटी की डेफिनेशन। तो यहाँ से F of T minus F of Z, taking modulus on both of side, दोनों साइड क्या लेंगे हम, मोड़ लेंगे। मोड़ लेने के बाद हम क्या करेंगे, आगे इसको सोल्व करेंगे। तो आगे सोल्व करने के लिए देखते क्या करते हैं। Since f z is continuous at z given epsilon greater than zero, there exist delta greater than zero such that f of t minus f of z is less than epsilon whenever t minus z less than delta. अब देखो जेड पे कंटिन्यूस है, ए पे कंटिन्यूस होता तो हम यहाँ पे ए यूज करते हैं, अब टी में तो फंक्शन है, तो f of t minus f of z less than epsilon whenever t minus z is less than delta. दोनों तरफ मॉडुलस ले लिया, मॉडुलस लेते ही one by modulus of h और इधर से इंटीग्रेशन जेड प्लस जेड सारे का मॉडुलस आ गया। अब इंटीग्रेशन का modulus is less than modulus के इंटीग्रेशन से, तो मोड अंदर चला गया, डी टी पे अलग लग गया। अब इसकी वैल्यू तो आपको दे ही रखी है एप्सिलॉन लेस देन एप्सिलॉन, तो लेस देन यूज किया, एप्सिलॉन आ गई। और डी टी का इंटीग्रेशन, डी टी का इंटीग्रेशन करेंगे Z to Z plus H क्या लिखे आ जाएगा आपके पास एच, क्योंकि जेड से जेड कट जाए, लिमिट पुट करते ही आपके पास कितना बचेगा, एच आ जाएगा। एच से एच कैंसिल आउट, क्या बचेगा, एप्सिलॉन। जब जब आप एप्सिलॉन को टेंस टू जीरो कराओगे तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, limit h tends to zero, इधर से ये इसका मॉडुलस टेंस टू जीरो है तो यहाँ से क्या आएगा, limit h tends to zero. H जब टेंस टू जीरो होगा तो f of z plus h minus f of h by h किसके इक्वल आ जाएगा, एफ ऑफ जेड। और ये वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू एफ डैश जेड की है। एफ डैश जेड किसके बराबर आ गया, एफ ऑफ जेड के बराबर आ गया।
अब देखो एक चीज़ कि एफ ऑफ जेड जो दे रखा है वो आपका, अब देखो F dash Z F of Z के बराबर आ गया और ये हर जगह कंटिन्यूस दिया हुआ है एफ ऑफ जेड, और इसका डेरिवेटिव इसके बराबर आ गया, मतलब इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है हर पॉइंट पे। अब इसका डेरिवेटिव हर पॉइंट पे एग्जिस्ट करता है तो एफ ऑफ जेड कैसा हो गया, capital F of Z is analytic. Capital of F of Z अगर एनालिटिक है तो इसका डेरिवेटिव भी क्या होगा, एनालिटिक। तो एफ डैश जेड भी क्या हो गया, एनालिटिक। एफ डैश जेड किसके बराबर है, स्मॉल एफ जेड पे, तो स्मॉल एफ जेड कैसा हो गया, एनालिटिक हो गया। तो यहाँ से पढ़ लो, this hold for every Z belongs to D, thus the derivative of F Z exist at every point Z belongs to D and F F Z is analytic in D, but the derivative of an analytic function is analytic. Derivative analytic होता है तो एफ डैश जेड एनालिटिक हो गया, और एफ डैश जेड अगर एनालिटिक है तो एफ ऑफ जेड के बराबर है, स्मॉल एफ ऑफ जेड के बराबर, तो स्मॉल एफ जेड भी कैसा हो गया, एनालिटिक हो गया। तो ये था आपका converse of Cauchy theorem. Next देखो बिल्कुल सिंपल सा definition, inverse point with respect to a circle क्या होता है। देखो टू पॉइंट्स ए और ए, ए ए और बी बी, मतलब एक पॉइंट बी है और एक ए है, उन पे हमने स्मॉल ए और स्मॉल बी लगाया है, are said to be inverse point with respect to a circle. ये आपके पास कोई ए पॉइंट दे रखा है, ये बी दे रखा है, और ये आपके पास कोई ओरिजिन ओ वाला सर्कल दिया हुआ है जिसकी रेडियस क्या है, आर है, with centre O and radius S. If O A B are collinear, पहली बात तो कोलिनियर वो होंगे जब एक लाइन में कम से कम तीन पॉइंट हों, ज़्यादा हो सकते हैं कोलिनियर लेकिन तीन पॉइंट तो कम से कम एटलीस्ट होने चाहिए, तब हम बोलेंगे उनको, और सीधी लाइन में होने चाहिए, वो एक ही लाइन में होने चाहिए, तब उनको बोल देंगे कोलिनियर। तो इसीलिए तो रखा है हमने ओ ए और बी एक ही लाइन में है और तीन या तीन से ज़्यादा पॉइंट है, तो मतलब तीन पॉइंट है तो ये क्या हो गए, कोलिनियर हो गए। And O A dot O B equal to आना चाहिए आर स्क्वेयर, ओ ए और ओ बी इन दोनों की प्रोडक्ट आनी चाहिए किसके बराबर, रेडियस के स्क्वायर के बराबर। तब बोल देंगे कि ये जो आपके पॉइंट्स हैं, ये जो आपके पॉइंट्स हैं वो क्या कहलाएँगे, inverse point. ए और बी क्या कहलाएँगे आपके, inverse point कहलाएँगे इस सर्कल के रेस्पेक्ट में। ए और B are inverse point with respect to this circle. अब देखो जेड वन और Z two are inverse point with respect to the circle mod Z equal to R. If Z one dot Z two का बार इक्वल टू आ जाए आर स्क्वायर के बराबर। ये कह रहा है कि कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है ना जेड वन और जेड टू, वो आपस में inverse point तब होंगे जब एक पॉइंट और दूसरे का कंजुगेट उनकी प्रोडक्ट आर स्क्वायर के बराबर आ जाए किसी सर्कल के रेस्पेक्ट में, जो सर्कल ओरिजिन से स्टार्ट होकर रेडियस क्या रखता है, आर रखता है, तो वो क्या कहलाएँगे आपस में, inverse point कहलाएँगे। इसी डेफिनेशन को यूज करेंगे Poisson integral formula में। इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आया हुआ पेपर में। Let F Z be analytic within and on a circle C defined by mod Z equal to R, then F of R E की पावर आयोटा थीटा की वैल्यू आपको ये प्रूव करनी है। क्या one by two pi zero से two pi integration R square minus small of r square f of r e की power iota phi upon r square minus two r into small r cos theta minus phi plus r square d phi, इसके बराबर प्रूव करनी है। वेयर जो आर स्मॉल आर है वो क्या दे रखा है आपका, कैपिटल आर से छोटा और जीरो से क्या दे रखा है, बड़ा दे रखा है। एक तरीके से आपके पास क्या दे दिए, दो सर्कल दे दिए। दो सर्कल कैसे दे दिए कि स्मॉल are जो है वो छोटे वाले सर्कल की रेडियस है और कैपिटल आर जो है वो बड़े वाले सर्कल की रेडियस दे रखी है। तो लेट ए इक्वल टू मान लिया हमने आर ई की पावर आयोटा थीटा। ए जब आर ई की पावर आयोटा थीटा है तो a lies inside C. So by Cauchy integral formula f of a की वैल्यू क्या होती है, one by two pi iota integral over C f of z by कितना, z minus a d z. F of a आ गया one by two pi iota integral over C f z by z minus a d z. A को आर ई की पावर थीटा इसलिए माना क्योंकि मेरे को एफ ऑफ आर ई की पावर आयोटा थीटा की वैल्यू निकालनी है, तो मैं ए को ही ये मान लेता हूँ, एफ ऑफ ए की वैल्यू निकाल लूँगा तो आंसर आ जाएगा अपना। तो एफ ऑफ ए आ गया इतना आपके पास, one by two pi iota integral over C f z by z minus a d z. अब देखो आपका inverse point ऑफ ए क्या होगा, ए मैंने मान लिया कि ये आपके पास कोई पॉइंट है, तो इसका inverse point क्या आएगा, इसका inverse point यहाँ से निकालेंगे। जैसे जेड वन का inverse point आपके पास जेड टू कब आएगा, जब Z one into Z two bar equal to r square हो जाए। तो यहाँ से यही चीज़ कहने चाह रहा है क्या कि <clears throat> the inverse point of A with respect to circle mod of z बराबर आर इक्वल टू is. तो यहाँ से यही आएगा ना आपके पास, क्या हो जाएगा, ए इंटू ए बार बराबर कितना आ जाएगा, आर स्क्वेयर. तो inverse point ऑफ ए कितना आ जाएगा आपके पास, r square by a bar. तो ये कह रहा है with respect to the circle mod z equal to r के रिस्पेक्ट में ए का inverse point क्या आएगा, ए बराबर आ जाएगा r square by a bar. तो ये बनेगा आर स्क्वेयर बाई कितना, a bar and lies outside C. और सी से कहाँ बिलोंग करेगा, ये आउटसाइड ही बिलोंग करेगा। अब सी से आउटसाइड कोई पॉइंट दे रखा है आपके पास, so the function f z by z minus r square by a bar is analytic, क्योंकि आउटसाइड है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सी के अंदर नहीं होना चाहिए। तो ये आउटसाइड है, आउटसाइड कौन सा पॉइंट है, r square minus a bar, क्योंकि इस फंक्शन को दिक्कत कहाँ होने वाली है, जब जेड को आप लोगे r square minus r square by a bar, तो r square minus a bar तो हमने बता ही दिया ना कि कहाँ बिलोंग करेगा, आउटसाइड ही तो बिलोंग करेगा। inverse point आप देख भी सकते हो inverse point की डेफिनेशन में कि कहाँ बिलोंग करेगा, बाहर बिलोंग करेगा, इस सर्कल से बाहर बिलोंग करेगा, तो ये फंक्शन एनालिटिक होगा उस सी पे। So by Cauchy theorem we have, Cauchy theorem क्या कहती है कि इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, अगर ये आउटसाइड है, ये पूरा एनालिटिक है, तो इसका इंटीग्रेशन ओवर सी किसके इक्वल आएगा, जीरो के इक्वल आएगा। तो इसका integration over C f z by z minus r square by a bar equal to zero. अब मैंने जीरो से है ही तो टू पाई आयोटा से मल्टीप्लाई करो चाहे ना करो, मैं सिर्फ सेम सी चीज़ें बनाने के लिए कर रहा हूँ इसको। One by two pi iota integral over C f z by z minus r square by a bar.
देखो होता सिर्फ इतना ही है, ये one by two pi iota नहीं होता, सिर्फ इस ये इंटीग्रेशन जीरो होता है, लेकिन जीरो कुछ चीज़ को चाहे आप टू पाई आयोटा से मल्टीप्लाई इधर कर भी दो तो कोई फ़र्क नहीं है। तो one by two pi iota भी क्या होगा आपके पास, जीरो हो जाएगा। इसकी वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर दो फ्रॉम वन में से, टू को सब्ट्रैक्ट करो फ्रॉम वन में से, तो क्या आ जाएगा आपके पास, एफ ऑफ ए की वैल्यू आ जाएगी कितनी, एफ ऑफ ए बराबर one by two pi iota integral over C f z into one by z minus a minus one by z minus r square by a bar d z. तो यहाँ से क्या बनेगा देखो, ये बन गया <clears throat> एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेके बन गया one by two pi iota integral over C f z a minus r square by a bar upon z minus a z minus r square by a bar d z. ऊपर का ऊपर एलसीएम ले लो, नीचे वाले का नीचे एलसीएम ले लो। एलसीएम लेते ही आपके पास आ गया one by two pi iota integration over C r square minus a a bar f of z by z minus a r square minus a bar z d z. इसको मान लो इक्वेशन नंबर थ्री। अब देखो ये कह रहा है कि कोई भी पॉइंट उठाऊं मैं सर्कल से तो उसको किस तरीके से लिख सकता हूँ। जेड इक्वल टू मान लिया मैंने कोई भी पॉइंट उठाया है, z equal to mod z minus zero equal to r दे रखा है, तो कोई भी पॉइंट जेड उठाऊंगा तो उसकी इक्वेशन ऐसे लिखते हैं ना, आर ई की पावर आयोटा थीटा। तो अब की बार दो दो दे रखे हैं तो ई की पावर आयोटा थीटा तो मैं उसके लिए यूज कर चुका हूँ स्मॉल are के लिए, तो कैपिटल आर के लिए मैं क्या यूज कर रहा हूँ, आर ई की पावर आयोटा फाई। तो जेड को कितना पुट कर सकते हैं हम, आर ई की पावर आयोटा थीटा। ए को पुट कर रखा है आर ई की पावर आयोटा थीटा, तो ए बार कितना आ जाएगा, ए बार का मतलब क्या होता है कि आयोटा का साइन चेंज कर दो तो ये हो जाएगा आर ई की पावर माइनस आयोटा थीटा, क्योंकि कंजुगेट ले रखा है। तो यहाँ से बस सारी चीज़ें निकाल दो, r square minus a a की वैल्यू क्या आएगी, ये ए ए बार है, यहाँ पे बार कर लेना, r square minus a a bar की वैल्यू क्या आएगी, उसके बाद जेड माइनस ए क्या आएगा, r square minus a bar z क्या आएगा, सारों की वैल्यू निकाल के पुट करते ही आपका आंसर आ जाएगा। तो एफ ऑफ आर ई की पावर आयोटा थीटा इसके बराबर निकल जाएगा। नेक्स्ट आता है cauchy inequality. Cauchy inequality क्या कहता है देखो, if f z is analytic within and on a circle C given by mod of z minus a बराबर are and F of Z का मॉडुलस दे रखा है less than equal to that is f z आपका बाउंडेड फंक्शन दिया हुआ है। For every z on C then f की पावर एन ए, मतलब एफ का एनथ डेरिवेटिव एट ए का modulus less than equal to होगा m into n factorial by r की पावर एन से। देखो cauchy integral formula हमें f of nth derivative at a पे तो पढ़ ही रखा है, किसके बराबर होता है, n factorial by two pi iota integral over C f z by z minus a की power n plus one d z. तो यहाँ से इसका मॉडुलस लिया, मॉडुलस लेते ही आंसर आ जाएगा। देखो मोड लिया, मोड लेते ही आपके पास क्या आ गया, इधर भी मोड ले लिया तो n factorial positive two pi iota, तो आयोटा का मॉडुलस तो वन हो गया, टू पाई पॉजिटिव पॉजिटिव है तो इसका मोड एज it is रह गया, तो ये बच गया n factorial by two pi. और यहाँ से इसका मोड लिया तो लेस देन इक्वल टू आ जाएगा इंटीग्रेशन के मॉडुलस से, तो अब इंटीग्रेशन के मॉडुलस से मतलब मॉडुलस अंदर गया, अंदर जाते ही लेस देन इक्वल टू का सिंबल, तो ये बन गया n factorial by two pi F of z by z minus a की power n plus one d z. तो ये बना देखो n factorial by two pi. अब जेड माइनस ए का मॉडुलस था वो किसके बराबर था, यहाँ से देखो जेड माइनस ए आपके पास क्या दिया हुआ था, z minus a equal to r. तो जेड माइनस ए की पावर जब एन प्लस वन करेंगे, जेड माइनस ए की पावर जब एन प्लस वन करेंगे तो जेड माइनस ए का मॉडुलस की वैल्यू are, तो ये बना आर की पावर एन प्लस वन, वो बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन से, तो ये बाहर आ गया आपके पास। तो क्या बना ये m n factorial by two pi r की power n plus one integral over C mod of d z. अब डी जेड आपके पास दे क्या रखा है, डी जेड का जो मॉडुलस आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, उससे पहले एफ जेड का भी रख लेते हैं। एफ जेड का मॉडुलस क्या दे रखा था आपके पास, less than equal to, less than equal to m, तो एफ जेड की वैल्यू भी यूज कर ली less than equal to m, तो फिर से लेस देन इक्वल टू का symbol m n factorial by two pi r की power n plus one integration over C mod of d z. Mod of d z की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो से टू पाई सोल्व करो कितना आ जाएगा, टू पाई are. Bar bar solve कर रखा है ये तो हमने, क्या आ जाएगा आपके पास, इंटी देखो z minus a equal to दे रखा है आर, तो जेड इक्वल टू हो गया, जेड माइनस ए का मॉडुलस दे रखा है आर, तो जेड इक्वल टू हो गया z minus a equal to लिख लो पहले, चलो ई की पावर आयोटा थीटा, तो जेड इक्वल टू हो गया ए प्लस आर ई की पावर आयोटा थीटा, तो डी जेड की वैल्यू आ गई कितनी आपके पास, आर ई की power iota theta into iota d theta. D z का मॉडुलस क्या आ जाएगा आपके पास, डी जेड का मॉडुलस आ गया आर डी थीटा। तो यहाँ पे यूज करेंगे आर डी थीटा को, आर डी थीटा और जीरो से टू पाई लग जाएगी लिमिट, जीरो से टू पाई लिमिट लगाते ही आपके पास अंदर वाली चीज़ क्या बचेगी, mod of d z. Mod of d z की वैल्यू हो गई इंटीग्रेशन are बाहर आ गया और आ गया आपके पास डी थीटा। डी थीटा का मॉडुलस क्या आ गया, <clears throat> mod of d theta zero से टू पाई, जीरो से टू पाई सोल्व करेंगे तो थीटा, तो आर इंटीग्रल डी थीटा मतलब आपके पास आ गया, लिमिट पुट कर रहा हूँ मैं डायरेक्ट, टू पाई माइनस कितना आ गया थीटा, तो ये आ गया two pi minus zero sorry, तो ये आ गया टू पाई आर के बराबर, तो टू पाई आर के बराबर आ गया, इसकी वैल्यू are से कट गया, m n factorial by r की पावर एन से लेस देन इक्वल टू का सिंबल आ गया। डेफिनेशन कह रहा है an entire function is a function which is analytic at each point in the entire finite plane. ये पहले भी कर चुके हैं कि every polynomial function is an entire function, क्योंकि हर पॉइंट पे पॉलिनोमियल क्या होती है, हर एक पॉइंट पे डिफरेंशिएबल होती है। कोई भी पॉलिनोमियल रख लो, जैसे आपको मान लो रखा मैंने x square plus x plus one, ये हर, हर बार डिफरेंशिएबल होगी, इसका कितनी बार डेरिवेटिव करे जाओ जब तक हो रहा है होता चला जाएगा, जीरो जब तक ना आए तब तक। तो ये सारी क्या है, हर पॉइंट पे डिफरेंशिएबल है, किसी भी पॉइंट पे डिफरेंशिएशन करो इसका हर पॉइंट पे डिफरेंशिएशन है। एक्स बराबर वन टू थ्री जीरो कहीं भी करो हर पॉइंट पे डिफरेंशिएशन एग्जिस्ट करता है। तो लिवोली थ्योरम क्या कहती है नेक्स्ट, कि कोई एंटायर फंक्शन अगर बाउंडेड है तो वो कांस्टेंट होगा। ध्यान सो, ध्यान से सुनना, अब की बार एंटायर फंक्शन बाउंडेड है, एनालिटिक नहीं बोला, एंटायर फंक्शन बाउंडेड है, मतलब वो एनालिटिक तो ऑब्वियस है, entire function is everywhere differentiable, everywhere differentiable मतलब हर जगह एनालिटिक तो है ही है, is bounded then it is constant, अगर ऐसा है तो वो कांस्टेंट होगा। ऐसे भी आ सकती है, या आ जाए कोई इंटीग्रल फंक्शन बाउंडेड दिया, क्योंकि every integral function is differentiable and at every point, and every integral function is differentiable at every point, so every integral function is entire function. तो हर इंटीग्रेबल फंक्शन क्या होगा, एंटायर फंक्शन होगा, तो ये भी कांस्टेंट होगा। या फिर ऐसे आ जाए कि ये finite a function which is analytic in every finite region of the complex plane and is bounded, it identically equal to a constant. या फिर एंटायर फंक्शन की डेफिनेशन ही लिख दे वो यहाँ पे कि कोई एनालिटिक फंक्शन है जो पूरे फाइनाइट रीजन पे हर जगह क्या है, एनालिटिक दे रखा है, एक analytic, a function which is analytic at every finite region, तो मतलब एंटायर फंक्शन दे दिया। तो इस तरीके से भी आपके पास वो क्या दे सकता है, इसकी डेफिनेशन दे सकता है। या फिर उसके बाद कह रहा है the only bounded entire function are the constant function. तो चार डेफिनेशंस दे रखी हैं, चारों में से कोई भी आ सकती है आपके पास, सेम प्रूफ होने वाला है, छोटा सा प्रूफ है, बिल्कुल सिंपल सा प्रूफ। देखो, हमने कोई ए और बी पॉइंट उठाए, डिस्टिंक्ट पॉइंट है, आर्बिट्रेरी पॉइंट है on the Z plane and C be a large circle. C आपका कोई एक लार्ज सर्कल दे रखा है with centre Z equal to zero, जिसका सेंटर दे रखा है Z equal to zero, radius R such that C enclose A and B. Radius उसकी आर दे रखी है कि ऐसे कि सी एनक्लोज करता है ए और बी को, मतलब कहने का मतलब इतना है सिर्फ कि सी जो सर्कल दे रखा है वो ऐसा सर्कल है कि जो ए और बी को अपने अंदर लाई कर ले। ये मान लिया ए, ये कोई मान लिया पॉइंट बी, और ये ओरिजिन से रेडियस मान ली मैंने capital of R. Since F Z is bounded, F Z bounded तो दिया ही हुआ है, एफ जेड बाउंडेड है तो बाउंडेड की डेफिनेशन होती है कि there exist a positive real number M such that कि एफ ऑफ जेड का मॉडुलस क्या रहेगा हमेशा less than equal to M, इससे पहले भी किया हुआ है, F of Z less than equal to M for all Z. तो एफ जेड बाउंडेड है तो एफ ऑफ जेड का मॉडुलस आ जाएगा less than equal to M. अब देखो ए अंदर है ना, ए अंदर है तो मैं ए को काम कर ही सकता हूँ एफ ऑफ ए। देखो इस डोमेन के अंदर ए लाई करता है ना, तो मैं ऐसे ये तो बना ही सकता हूँ कि ए को सेंटर मानते हुए एक सर्कल बना दिया तो cauchy integral formula लग जाएगा। क्या एफ ऑफ ए आ जाएगा one by two pi iota integral over C F Z by कितना Z minus A D Z. F of B की वैल्यू भी सेम आ जाएगी कि मैं एक रेडियस से सर्कल बना लूँ तो एफ ऑफ बी की वैल्यू आ जाएगी one by two pi iota integral over C F Z by कितना Z minus B D Z. अब F of B minus F of A कर लो, क्या आ जाएगा one by two pi iota integral over c. देखो आपको दिखाना है फंक्शन को कांस्टेंट, कांस्टेंट दिखाना है तो मैं दिखा दूं कोई भी दो पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू सेम आती है तो इसका मतलब क्या हुआ, फंक्शन कांस्टेंट। इसीलिए मैंने एफ ऑफ ए निकाला है और एफ ऑफ बी निकाला है ताकि आप दिखा पाओ कि फंक्शन कांस्टेंट है। अब मैं इसकी वैल्यू जीरो दिखा दूंगा तो एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी हो जाएगा। इसका मतलब हुआ क्या कि हर पॉइंट पे, अब ए और बी आर्बिट्रेरी पॉइंट थे, इसका मतलब हर पॉइंट पे वैल्यू सेम रखता है तो फंक्शन कैसा हो गया, कांस्टेंट हो गया। यहाँ से आया one by two pi iota integral over c f z, one by z minus a minus one by z minus b d z. LCM लिया, एलसीएम लेके सोल्व कर लिया तो ये बना a minus b by two pi iota integral over c by LCM लेते ही z minus a into z minus b और ऊपर बन गया f of z, a minus b बनता वो मैंने बाहर रख लिया इंटीग्रेशन से। मॉडुलस लिया, mod of f of a minus mod of f of b equal to modulus of a minus b by two pi, क्योंकि आयोटा का मॉडुलस वन हो गया, इंटीग्रल का मॉडुलस लगा दिया। अब इंटीग्रल के अंदर मोड ले जाएंगे तो लेस देन इक्वल टू का symbol a minus b by two pi iota integral over c f z का मॉडुलस इंटू डी जेड का मॉडुलस अपॉन ये हो गया देखो जेड का मॉडुलस माइनस ए का मॉडुलस और जेड माइनस बी, ये वाली प्रॉपर्टी लगाई है, ए माइनस बी का modulus is less than a minus किससे, बी के मॉडुलस से। तो क्या आ गया आपके पास, जेड का मॉडुलस माइनस ए का मॉडुलस और यहाँ से आ गया जेड का मॉडुलस माइनस बी का modulus less than equal to a minus b by two pi into f of z किससे छोटा है, एम से, तो ये आ गया आपके पास कितना, <clears throat> m integral over c d z upon, देखो भाई ये वाली प्रॉपर्टी प्लस में होती है, जब माइनस में करते हैं ना तो ये आएगा greater than equal to mod of a minus mod of b, क्योंकि माइनस में करेंगे तो ये ग्रेटर देन हो जाएगा। तो ग्रेटर देन में ये नीचे क्यों आया, क्योंकि ये नीचे दिया हुआ है और जब नीचे बड़ा फंक्शन लेंगे तो फंक्शन की वैल्यू और हो जाएगी छोटी, तो इससे छोटी हो जाएगी, इसलिए लेस देन इक्वल टू का सिंबल में ही इसकी वैल्यू हम नीचे यूज कर सकते हैं। क्योंकि ये वाली जो टर्म है, ये वाली जो टर्म है ये आपके पास क्या दे रखी है, ए माइनस बी के मॉडुलस से ये, ये वाली चीज़ बड़ा होगा। अब ये वाली चीज़ बड़ी होगी तो ये ऊप-, नीचे लिखी हुई है, नीचे लिखी हुई है तो हम इसका यूज कर सकते हैं और नीचे छोटे करने के लिए, तो लेस देन इक्वल टू का सिंबल में आ गया mod of z minus mod of a into mod of z minus mod of b, less than equal to आ गया a minus b m by two fact two pi integral over c d z by integral d z by mod of z minus mod of a, मतलब एफ जेड का मॉडुलस जो less than equal to m था वो बाहर रख लिया। तो यहाँ से अब आ गया mod of z equal to r दे रखा था तो आर माइनस ए और आर माइनस बी। अब इससे आगे सोल्व करेंगे इसको, <clears throat> क्या आ जाएगा आपके पास, f of a minus f of b की वैल्यू आ गई less than equal to a minus b m by two pi r minus a r minus b integral over c one dash. तो इसकी वैल्यू तो बार बार निकाल चुका हूँ मैं, टू पाई आर आएगा, a minus b m by two pi into r minus a r minus b. तो यहाँ से आ गया ए माइनस बी आर से टू पाई से टू पाई काट दिया, आर ऊपर आ गया, तो A minus B M R by R minus A into R minus B, R common निकाल लिया मैंने, तो ये आ गया one minus mod of A by R, one minus mod of B by R. और मैंने कहा था कि जब जो बड़ा सर्कल लेना है लार्ज रेडियस का, जब जब मैं आर को इन्फिनिटी टेंड कराऊंगा तो ये किसको टेंड करेगा, आपका इंटीग्रल जीरो को टेंड करेगा, क्योंकि आर इन्फिनिटी आते ही समथिंग बाई इन्फिनिटी क्या आ जाएगा, जीरो। तो जैसे ही आर इन्फिनिटी टेंड होगा, बड़ा सर्कल जब जब मैं लेता जाऊंगा तो आपके बड़ी रेडियस का सर्कल, तो आर जो ये वाली वैल्यू है ये किसको टेंड करेगी, जीरो को। तो यहाँ से एफ ऑफ ए किसके बराबर आ गया, एफ ऑफ बी के बराबर। और ए और बी आर्बिट्रेरी पॉइंट थे, आर्बिट्रेरी पॉइंट थे तो हर पॉइंट पे वैल्यू सेम है, तो फंक्शन कैसा हो गया, कांस्टेंट हो गया। नेक्स्ट आता है आपका फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एल्जेब्रा। बिल्कुल सिंपल सा है। <clears throat> क्या दे रखा है देखो, पी जेड आपके पास कोई पॉलिनोमियल दी हुई है, A naught A one Z plus and so on plus A N Z की power n, A n non zero, be a polynomial of degree n greater than equal to one. तो ये कह रहा है कि एक ऐसा पॉइंट ज़रूर एग्जिस्ट करेगा। कहने का मतलब सिर्फ इतना है इसका कि हर पॉलिनोमियल का जिसकी पावर, जिसकी डिग्री वन या वन से ज़्यादा है तो कम से कम उसका एक रूट एग्जिस्ट करेगा। और ये बात आप समझते हो कि कोई भी पॉलिनोमियल एक डिग्री की है तो उसका एक रूट आता है, दो डिग्री की है तो उसके दो रूट आते हैं, तीन डिग्री की है तो तीन रूट आता है, चार की है तो चार रूट आते हैं। तो ये भी यही कहना चाह रहा है, then there exist a point Z naught in C, एक पॉइंट ऐसा जेड नोट जरूर आएगा जिसके ऊपर ये पी ऑफ जेड नोट क्या बनेगी, जीरो के इक्वल बनेगी, मतलब इसको सेटिस्फाई करेगा, इसका एक रूट एग्जिस्ट करेगा जब डिग्री क्या होगी, greater than equal to one होगी। आपके पास दिया हुआ है गिवन पी जेड बराबर this where A n non zero दिया हुआ है, n greater than equal to one दे रखा है। Assume that P Z has no zero in C, हम अज्यूम करते हैं कि पी जेड के पास कोई जीरो नहीं है, मतलब पी जेड का एक भी रूट एग्जिस्ट नहीं करता, हम ऐसा मान के चलते हैं। तो पी जेड हमेशा क्या रहेगी, नॉन जीरो हर पॉइंट्स के ऊपर, कोई पॉइंट सेटिस्फाई नहीं करता इसको तो हमेशा क्या रहेगी, पी जेड नॉन जीरो रहेगी for all points in the complex plane. अगर पी जेड नॉन जीरो है तो F Z equal to one by P Z. अब ये नॉन जीरो चीज़ है तो ये फंक्शन हर जगह क्या रहेगा फिर, एनालिटिक, क्योंकि ये एनालिटिक कहाँ नहीं होता जहाँ पे नीचे वाला जीरो बनता है और नीचे वाला क्या है हर जगह नॉन जीरो है। तो एफ जेड बराबर one by P Z is analytic in the finite Z plane. अब देखो पी जेड आपके पास पॉलिनोमियल है किस डिग्री की, n greater than equal to one की। सो अभी लियोविल थ्योरम ने क्या कहा है, अगर कोई पॉलिनोमियल है और ये नॉन कांस्टेंट एंटायर फंक्शन है, so by Liouville theorem, Liouville theorem ने कहा था कि अगर कोई आपके पास हर पूरी डोमेन के ऊपर पूरे फाइनाइट प्लेन पे एंटायर फंक्शन है, एंटायर फंक्शन है और वो बाउंडेड है, तो वो कैसा होगा, अगर वो एंटायर फंक्शन दे रखा है और वो नॉन कांस्टेंट है तो वो बाउंडेड होगा, अगर वो बाउंडेड है तो वो पक्का कैसा होगा, कांस्टेंट होगा। इसका मतलब हम उल्टा चलते हैं कि पी जेड तो नॉन कांस्टेंट दे रखी है, कांस्टेंट नहीं है, जैसे जैसे जेड चेंज करोगे अलग अलग वैल्यू मिलती रहेगी। तो पी जेड तो दे रखी है आपके पास नॉन कांस्टेंट, नॉन कांस्टेंट है तो पक्का ये कैसा होगा फिर, अनबाउंडेड होगा। अगर नॉन कांस्टेंट है तो अनबाउंडेड होगा, अगर बाउंडेड है तो फिर कैसा होता, कांस्टेंट होता। तो हमें तो इतना पता है ना कि ये नॉन कांस्टेंट है, तो by Liouville theorem entire function non constant है तो पक्का कैसा मिलेगा, अनबाउंडेड। सो पी जेड क्या हो गया, unbounded. This means limit z tends to infinity पे पी जेड किसके बराबर होगा, इन्फिनिटी के बराबर होगा। जैसे ही पी जेड इन्फिनिटी के बराबर होगा तो एफ जेड किसको टेंड करेगा फिर, जीरो को, क्योंकि वन बाई इन्फिनिटी क्या बनता है, जीरो। तो limit z tends to infinity f z किसके बराबर आ गया, जीरो के बराबर आ गया। So there is some r greater than zero such that, इसका मतलब हुआ क्या, इसका मतलब यही तो हुआ limit z tends to infinity पे एफ जेड जीरो आ रहा है, मतलब कोई ना कोई पॉइंट तो ऐसा जरूर बिलोंग करता है जिसके ऊपर एफ जेड का modulus less than equal to क्या हो जाएगा, one. So there is some r greater than zero when such that f of z का मॉडुलस, मतलब एक बाउंडेड फंक्शन है, क्योंकि इन्फिनिटी पे भी इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है, तो पक्का एक ऐसा हो गया, एक बाउंडेड फंक्शन हो गया। Whenever mod z greater than r, तो एफ जेड हो गया bounded in mod of z less than equal to r. F z अगर बाउंडेड है तो आपके पास आएगा क्या, being continuous, hence f z is bounded in the entire complex plane, so by Liouville theorem f z कैसा होएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। एफ जेड कांस्टेंट हुआ तो पी जेड भी कैसा होगा फिर, कांस्टेंट, क्योंकि एफ जेड इक्वल टू क्या है, वन बाई पी जेड। तो पी जेड कांस्टेंट आते ही कंट्राडिक्शन लग गई। कंट्राडिक्शन क्या लगी कि हमने तो माना था पी, हमने माना क्या था हमारे अकॉर्डिंग तो पी जेड कैसा था, नॉन कांस्टेंट था by Liouville theorem. So a contradiction has p z has at least one zero in C, तो पी जेड कम से कम एक जीरो रखेगा किसके अंदर, सी के अंदर। तो यहीं तक करना है आपको, काफ़ी थ्योरम हो गई आई थिंक। कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी थ्योरम में पूछ सकते हो। और इस चीज़ से कन्फ्यूजन मत हो ना कि एफ जेड का modulus less than equal to one ही क्यों माना, आप टू भी मान सकते हो, थ्री भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एफ जेड की जो लिमिट है वो जीरो को टेंड कर रही है। तो हमें एक रीजन चाहिए ना जिस रीजन के ऊपर एफ जेड का मॉडुलस क्या रहेगा, एफ जेड। जब जब आपका mod of z greater than r लोगे आप, देखो आर को जब जब मैंने जीरो से बड़ा उठाया तो एफ ऑफ जेड किसको टेंड करेगा भाई, जैसे जैसे आर बढ़ाया एफ ऑफ जेड किसको टेंड कर रहा है, जीरो को। तो एक रीजन के अंदर बाउंडेड कर दिया कि एफ जेड कैसा रहेगा, लेस देन वन। सिर्फ एम भी कर सकते हो यहाँ पे, less than equal to m की एक बाउंडेड रीजन आ गया आपके पास, सिर्फ इतना है। यहाँ से वन से कोई स्पेसिफिक नहीं है कि ये वन ही रखना है, कुछ और भी रखा जा सकता है यहाँ से।